आर्टिकल आया था मेरे और शुषांत के बारे में तो मैंने फेस्बूप पे एक पोस्ट किया था एक आदमी ने जिसका नाम है शुषांत को जानता था मैं पर उसे एक दो बार में था सुरज का अफैर था दिशा से दोस्तों शुषंत सिंग राजपूद की केस में और दिशा सालियन की केस में ऐसा एक भी ब्यक्ति नहीं है जो की आदित्य पन्चोली के बेटा सुरज पन्चोली का नाम ना सुना हो पर सुरजबंचोली जब उस टाइम पे यानि शूषण सिंग राजपूद की केस होने के बाद कई जगा पे कई सारे इंटर्फियू के माध्यम से बो ये खुलासा करने की कोशिश किया था कि शूषण सिंग राजपूद की केसओ चाहे दिशा सालियन की केसो कोई भी केस के स उसका किसी भी तरह का कोई भी connection नहीं है बलकि उसका दावा तो ये भी था कि वो शुशंत सिंग राजपुत की एक बहुत अच्छा दोस्ते और शुशंत और दिशा की case में उनका जो छबी बन गया था लोगों के सामने तो उस छबी को धोने के लिए वो पहुंच गया थे व सुरज की वीडियो के जरीय मैं आपको बो नहीं दिखाऊंगा बलकि मैं आपको ये दिखाऊंगा कि सुरज पंचोली कैसे on the camera जूट कहा था हम लोगों के सामने और जूट जो है डेफिनिटली उसका कोई प्रूफ आप लोगों के सामने रखना होगा तभी जाके उसको आ मैं खीच के उतरने वाला हूँ इस वीडियो पे तो वीडियो को जरा से भी स्कीप मत करिएगा चलिए डिरिक्ली हम इंटर करेंगे सुरज पंचोली की दिया हुआ उस इंटर्व्यू पे प्लिटिकल लीडर्स थे बॉलिवट के कौन-कौन थे आपको उनसे पूछना चाहिए कि उनको ये बात किस ने बताया क्योंकि नारायन राने सर्प कह रहे है कि मेरे घर पे शायद से पार्टी हुआ तो दोस्तों आभी तक जितना दूर आपने सुना उस जगा पे बात किय जा रहा है कि नारायन राने ने क्लेम किया था उस टाइम पे कि आदित्या पंचोली के घर में यानि सुरज पंचोली के घर में पार्टी हुआ था और जिस पार्टी में आदित्या ठाक्रे शामिल थे यहां पर कहा जा रहा है ना कि एक मंत्री का बेटा या फिर ऐसा कुछ तो वो लोग बाते, जो हे बाते को ऐसे घुमा घुमा के कर रहे थे, किसी का नाम डिरिकली नहीं ले रहे थे तो जो मंत्री का जो बेटा का नाम जो आ रहा था उस टाइम पे, वो आदित्या ठाक्रे ही था तो नालैंडरे के तरफ से ये क्लेम था कि सुरज पंचोली के पार्टी में आदित्या ठाक्रे शामिल था, आदित्या ठाक्रे आया था और सुरज पंचुली का कहरा है कि बो ऐसा कोई पार्टी ना तो हुआ है ना तो उसको ऐसी कोई पार्टी के बारे में कोई जानकरी है जो कि उनके घर में हुआ है बात जो है बात एकदम सही है ये जो प्रोपोगेंडा फैलाया गया था उस टाइम पे ये बस और बस किसी को क कुछ भी पता नहीं, जहां पे कहीं पे अगर थोरा सा वाट स्टै पे कुछ मिल गया सुनने को, वो चलो, लगा दिया लोगों के सामने कि यह यह हुआ था, किसी ने अगर मानिये कि फेस्बुक के जरी कुछ कह दिया, सुना देखा, चलो, उसको भी एक हाइलाइट करके सुराज पंचोली के घर में पार्टी हुआ था, क्या जवाब देंगे नारायन रने, क्या कोई जवाब है, अब यह वीडियो देखके मत सोचेगा, एक रती भर के लिए भी मत सोचेगा, कि इस वीडियो में अधित्या पंचली की बेटा, यह हराम खोर, सुराज पंचोली क को मैं कहीं पे भी सपोर्ट करूँगा, पर लोजिकली और लीगली बात करूँगा, तो मेरा एविडियन्स के साथ अगर बात कहना हो, तो बात यह ही कह रहा है, कि सुराज पंचोली के घर में कोई पार्टी हुआ नहीं, बस यह एक ब्लाइंड आर्टिकल था उस टाइम प कनेक्शन नहीं है, शुशंत की एक्स मैनेजर दिशा से या फिर शुशंत से, तो इस जगा को लेके ही सबसे बड़ी प्रॉब्लेम है कि किसने कहा कि दिशा शुशंत सिंग राजपुत की एक्स मैनेजर थी, शुशंत सिंग राजपुत की एक्स मैनेजर तो दिशा साल या नहीं थी फिर भी इस topic को लेके ये कह रहे हैं और साथी साथ इनका कहना ये था कि शुशंत के साथ इनका वैसा कोई relation नहीं था यानि पार्टी में आने जाने वाला ऐसा कोई relation नहीं था तो चलिए इस जागा को भी हम मान लेते हैं क्योंकि डेफिनेटली आप स्क्रिप्ट जो दिया गया है स्क्रिप्ट के हिसब से ही इसका एंसर देना होगा तो वो स्क्रिप्ट पकर के ही एंसर देगा देखिए आपको बताता हूं यह कहां से शुरू हुआ ठीक है फेस्बूप पे एक पोस्ट किया था एक आदमी ने जिसका नाम है पुनीत वशिष्ट पुनीत वशिष्ट पुनीत वशिष्ट इस एंड़ प्लेश एंड़ एंड़ प्लेपल फिल्म्स बफोर आई उस जगा पे सुरच पंचली का कहना है कि इनकी उपर जो भी ब्लेम आया था वो पुनीत वशिष्ट के तरफ से आया था और नारहन नारे के तरफ से आया था और बाकी का जो बात वो कह रहा है वो हर एक जगा पे हकला रहे कोई भी बात ठीक तरीके से वो नहीं कहे पा रह तो उस टॉपिक में बाद में आता हूं कि वो डिस्टर्ड है उनकी चहरे से यह पता मुझे लग रहा है कि हाँ वो गलत कह रहा है पर मेरा कहना यह कि जब आपको पता है सुरज पंचुली जब आपको पता है कि आपके नाम पे ऐसी फॉल्स प्रोपोगंडा फैलाया जा रह है पुनित बसिष्ट के तरफ से यह नारैन राने के तरफ से तो आप 56 का मामला क्यों नdade की केसि हें तो बो केस्तों आराम से उन लोगों के खिलाब कर सकते कि नहीं चलो मुझे बदनाम करने की कोशिश किया जा सरे आम, इसकी उपर बहुत सारे आर्टिकल छप रहे हैं, मेरा जो कडियर है वो डिफिनिटली बदनम हो रहे हैं, तो जिसके कारण पचास तूपर लगते हैं कोट में, कोट फीस के तहर, तो आप तो आराम से एक वाकिल हायर करके उन लोगों के उपर आराम से केस डाली सकते पर क्या आपने लास्ट तीन साल के अंदर ये चीज़ किया, नहीं किया, क्योंकि आपको पता है कि पार्टी की जो बात है, वो बात अलगे, पर शुशंत और दिशा की केस में, अगर मैं उन लोगों को डिफिन्ट करने के लिए जाऊं, तो कुछ और ही निकल आएगा सुर इनको लगा कि आग सुरज पंचोली के बारे में कुछ लिख देते हैं, ऐसा है बात, ऐसा तो नहीं है, तो डिफिनिटली जहां धुआ उटता है, वहां कभी न कभी आग तो लगा है सुरज पंचोली, तो उस आग की ही तलश कर रहे हैं हम कि अल्टिमेटली जो आग लगा था इस धुए के पीछे उसमें क्या था क्योंकि डेफिनेटली फॉल्स प्रोपोगेंडा बहुत सारे लोग ने फैला आया था और यह फॉल्स प्रोपोगेंडा फैला के शुशंद सिंग राजपुत की केस और दीशा सलियान की केस को अच्छी तरीके से डाइवर्ट करने की कोशिश किया था दूसरे रूट पे पर सच्चाई जो है सच्चाई से हम कोई भाग नहीं सकते सुराज पंचोली अदित्या ठाकरे क्या यह लोग शुशंद और दीशा के केसमें इन्वल्ब नहीं है यह अगर कोई कहे तो यह बात हजब नहीं हो पाएगा पर हां कुछ-क का हाथ नहीं था यह कभी हो नहीं सकता कैया जो बॉलिवूड माफिया है जो अभी यह भाग आफिया है यह वह है शुर्ज का अफैर था दिशा से और यह जो इंटर्व्यू है इस इंटर्व्यू की पूरी की पूरी लिंक मैं कॉमेंट सेक्शन पर पिन कर दूग वान सुराज पंचोली पूरी इंटर्वियू में रिपीट किया था। आप देखेंगे तो आपको clearly तरीके से पता चल जाएगा कि यह जो भी बात कह रहा है वो scripted बात है क्यूंकि एक ही बात को बार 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 दोहराया जा रहा है जो भी question किया जा रहा है वो ही same answer दोहराया जा रहा है किसी को भी समझ में आ जाएगा यह बात यानि यह तो actor जो है यह actor तो घटिया है ही और साथी साथ उसी घटिया acting वो आज तक चरहों पे भी आके करने की कोशिश कर रहे है शुशान को जानता था मैं और उसे एक दो बार मिल चुका मिलाओं मैं and my relation with him was very normal very cordial because हम same industry के हम कभी किसी के घर पे मिले हो या कोई office में मिले हो तो हमने हमे हमेशा हाय हैलो किया यानि शुशन सिंग राजपूत को देखते ही हमेशा हाय हैलो किया ब्रादर के तरह ट्रीट करते थे एक दूसरे को तो चलिए इसका कुछ नमुना भी देख लेते हैं कि कैसे ब्रादर के तरह ट्रीट किया जाता था फिलाल जो वीडियो में आप जो ली एवोइड कैसे कर रहे थे उसका नमूना देखी आप और इसी से ही आपको पता चलेगा कि कितना बरा हराम ही है जो की निउस चैनल पर बैठके ये बात कहा रहा है कि शुशन सिंग राचपूत को भाई के तरह वो ट्रीट करते थे शुशन सिंग राचपूत को भाई मुव बोली भाई बगल में खना है पर फिर भी सब किसी को वो हग कर रहे सब किसी से बात कर रहे शुशन सिंग राचपूत को भाव नहीं दे रहे यह है सुरज पंचोली की भाई वाला सिन यानि शुशन सिंग राजपूत को देखते ही हाई हैलो भाई कैसे हो तो यह वाला सिन है यह यानि कैमरे के सामने कुछ कैमरे के पीछे कुछ सबसे मिल रहा है सिवाई शुशन सिंग राजपूत के और इसके पीछे कारण क्या है वो भी उस इंटर्व्यू में इन्होंने खुद बताया था लोगों को शायद यह पता नहीं चला पर उन्होंने बता दिया था इस बात कि क्यूं वो शुशन सिंग राजपूत के उपर इ आज तक के सामने तो यह आप लोगों को भी पता चल चुका है कि कैसे कैसे जूट कहा जा रहा था मैं बस आप लोगों के सामने इसका प्रूप रखना चाह रहा था कि आल्टिमेटली यह जो जूट कह रहे हैं इस जूट को आप लोग आप आपकी आखों से देखिए कि लोगों के सामने बो लोग जब आते हैं तो ऐसी प्रेजन करते हैं खुद को कि बो लोग यानि उन लोगों से अच्छा महापुरुश और कोई हैं ही नहीं यानि बाकी कोई बदना में मैं ही अपने आप में सिर्फ साप सूत्रा और पवित्र एक आत्मा हूं और यह वीडियो तो आपने देख लिया अब चली एक बर आप लोगों को सुना देते हैं कि इस वीडियो के रिलेट एडियानी शुशन सिंग राजपूत के बारे में सुरज पंचोल क्या कह रहा था मैंने 2017 में एक आर्टिकल दिया था एक ब्लाइंड आइटम आर्टिकल आया था मेरे और सुशांत के बारे तो मैंने मैंने उसका ट्रेकिशन तब दिया था देख देख नथिन ब्टून से नहीं देखता था वो देखता था कि मैं मेरा बाप तो इंड़स्ट्री की इतनी बरी एक दिगज है मैं उनका बेटा हूँ तू को मैं भाई मतलब तू मुझे भाई बुलाएगा तेरा हैसियत ऐसा है और जिसके करण जो वीडियो अभी अभी मैंने आप लोगों के सामने राका उस वीडियो आए शुषन सिंग राजपूत उस जगा पे जो फोटोग्राफर था उसको कह रहा है कि सुरज पंचोली की भी फोटो ले वो फ्रेम पे है शुषन सिंग राजपूत इशारा कर रहे फोटोग्राफर को बात को समझने की कोशिश करो दोस्तों कि मैं यह आज तक जो निउस चनल है इसको ऐसे ही वाशिंग वैशिन नाम नहीं दिया बट ही रिस्पेक्टेड मी और रिस्पेक्टेड रिस्पेक्टेड रिम तूस मैं सीनियर बन जाएगा कि एक आउटसाइडर राके मेरा सिनियर बन जाएगा इंटर्व्यू के आगे भी इन्होंने कहा है कि शुशन सिंग राजपूत बहुत सरे फिल्म ही किया उस टाइम पे और वो बहुत सक्सेस्पूल थे तो हम लोगों के अंदर एक बहुत ही अच्छा बॉंडिंग था या मेरा सिनियर बन गया दोस्तों इंटर्व्यू जो है किसी का मैं यह लास्ट कुछ दिनों से इंटर्व्यू किसलिए प्ले कर रहा हूं इसके बीछे रिजन बस यह यह कि आप लोगों को कोई भी टॉपिक लेके बताने से अच्छा है कि आप लोगों को प्रूप समेत सब कि कौन कौन सी जगा पे किस किसने कौन कौन सी तीर मारा था और यही बो जगा है जिस जगा पे सुरज पंचोली को इन सीक्यूरिटी फिल वा था शुशन सिंग राजपूत को लेके सुरज पंचोली हर जगा पे कह रहा है ना कि भाईचारा भाईचारा तो इस भाईचारे का जो भायचारे का जो responsibility है वो शुशन स्टिंग राजपूत निवा रहा था पर तुने नहीं निवाया यानि सुरज पंचोली का ये mindset था कि मेरा बाब अधित्या पंचोली जो है बहुत बड़ा superstar है इंडेस्टी में बहुत दिनों से है और जिसके करण इंडेस्टी का जो popularity क गेन करना ये तो चुटकी की बात है ये तो मैं आते ही मेरा जो क्रेज है उस क्रेज में मैं कर लूँगा यानि लोग कहेंगे कि आधित्या पंचोली की बेटा आया है मैं हिट तो ऐसी हो गया पर लोगों ने उसको भाव नहीं दिया कोई भी दर्शक ने उसको पूचा तक नहीं बलकि उसको हटा के शुशन सिंग राजपूत बॉल्यूट की सूपर स्टार की दौर में लग गया था बॉल्यूट की तमाम जो एक ग्रेटेड जो स्टार है उस स्टार की लिस्ट में उस स्टार की एकी रैली में वो दौर रहा था तो डेफिनेटली एक तो जलन काम करता है ना वाई और वो ही जलन था ये जो कि इनकी इंटर्वियू से चलक रहा था कि शुशन सिंग राजपूत मेरा स्टार्थ था और उसी इसलब से मैं उनको रेस्ट करता था कई सारे फिल्मे करके शुशन सिंग राजपूत तो सक्सेस्फुल हो गया था और ये ही सक्सेस था इन लोगों की पिछवारे में इतनी बरी चलन तो बस दोस्तों ये वीडियो भी बहुत ज़्यादा लंबा हो रहा है क्योंकि मैं इंडर्वियू को लेके जैसे ही बात करता हूँ वो वीडियो ऐसे ही लंबा हो जाते तो ये वीडियो मैं यहाँ पे फिनिश करता हूँ इस वीडियो को अगर आप पूरा डिरेक्ली पूरा का पूरा देखना चाते तो मैं कॉमेंट में डेफिनेटली इस वीडियो का लिंक पीन कर दूँगा जाके एक पर देखिएगा आप आपकी नजरों से देखिएगा अभी तो चारापुना के नजरों से अपने वीडियो को देखा आप आपकी नजरों से देखे आपका अगर कुछ अलग ओपिनियन है अगर आपने कुछ अलग चीज इस वीडियो से नोटिस किया है तो उसको भी उठाके दे सकते हैं हमें हम डिफिनिटली इसको लेके भी बात करेंगे तो बस दोस्तों इस वीडियो में इतना ही मिलेंगे मैंना निक्स्ट किसी वीडियो पर तिल देन सब कोई खुशे यहेगा बरिया नहींगा टाटा